दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि यहाँ पर एलएलबी या यहाँ पर आप जो बारहवीं की बात करते हैं BA with LLB honours, तो इन कोर्सेज़ के अंदर जाने के लिए आपकी एलिजिबिलिटी क्या रहने वाली है, इन कोर्सेज़ में आपको क्या पढ़ाया जाता है, ये कोर्सेज़ करने के बाद आप Higher Studies क्या कर सकते हैं, या केवल अगर यही कोर्सेज करते हैं तो उसके बाद आपको कहाँ पर नौकरी मिल सकती है और कौन से पोजीशन की नौकरी मिल सकती है। तो दोस्तों, बात करें अगर एलएलबी के कोर्स की, तो एलएलबी के कोर्स में आपको तीन साल का कोर्स होता है और छः सेमेस्टर्स होते हैं। इसके अंदर भी एक और आ, हम कह सकते हैं कि सब डिवीज़न है। अगर आपको एलएलबी करने के बाद प्रॉपर प्रैक्टिस नहीं करनी है लेकिन आपको वो डिग्री चाहिए, तब आप चार सेमेस्टर करने के बाद भी जो है वो एलएलबी जनरल की डिग्री ले सकते हैं। लेकिन एलएलबी जनरल की डिग्री अगर आपके पास है तब आप प्रैक्टिशनर नहीं बन सकते हैं, यानी कि कोर्ट में जाकर के केसेस नहीं ले सकते हैं। तो ये एक इसके अंदर का फ़र्क आ जाता है। बारहवीं के बाद यदि आपको करना है तब आपको ट्वेल्थ के बाद जो है वो बीए ऑनर्स एलएलबी जो होता है, बीए एलएलबी ऑनर्स, ये कोर्स करना पड़ेगा, क्योंकि एलएलबी का जो कोर्स है वो ग्रेजुएशन के बाद का है। अगर आपको बारहवीं के बाद ही करना है तो आपको बीए विद एलएलबी ऑनर्स करना पड़ेगा। बात करें अगर यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो यदि आपको एलएलबी के लिए जाना है तो एलएलबी के लिए आपको जो है वो किसी भी स्ट्रीम का ग्रेजुएशन चलने वाला है और मिनिमम जो है वो 40% मार्क्स होने चाहिए। S C S T category से आते हैं तो 35% मार्क्स होने चाहिए। अब ये जो मैं कट ऑफ आपको बता रहा हूँ ये नॉर्मल जो गवर्नमेंट के कॉलेजेस वगैरह होते हैं उनके बारे में बता रहा हूँ। अगर आप किसी प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में जाते हैं या किसी बड़े टॉप के इंस्टीट्यूशन में जाते हैं तब उन इंस्टीट्यूट्स के अंदर जो है वो आपको कट ऑफ मार्क्स जो है वो ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं। इसके बाद आती है अलग-अलग entrance exams. तो देखिए यहाँ पर तीन चार तरीके के अलग-अलग entrance exams हैं। आपको कौन से यूनिवर्सिटी में जाना है उसके हिसाब से आपको एंट्रेंस एग्जाम देनी होगी। इसमें पहली आती है C L A T, common law admission test. तो ये जो कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट है वो नेशनल लेवल के 11 ऐसे कॉलेजेस या यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनके अंदर ये टेस्ट कंडक्ट की जाती है और उन कॉलेजेस में या उन यूनिवर्सिटीज़ में आपको जाना है। तब आपके लिए जो है वो केवल सी एल ए टी के जो मार्क्स है या जो स्कोर हैं वही वहाँ पर ग्रांटेड लिए जाएंगे, और कोई अगर टेस्ट देते हैं तो उसके मार्क्स है उसका स्कोर जो है वो ग्रांटेड नहीं लिया जाएगा। अगर आप आंध्र प्रदेश में रहते हैं तो आंध्र प्रदेश की लॉ सी ई टी अलग से होती है। लॉ कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जो है वो आंध्र प्रदेश केवल उतने स्टेट के लिए अलग से होती है। All India law entrance test भी होती है जो कि नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी की तरफ से ली जाती है। और बाकी अगर प्राइवेट कॉलेजेस में जाना है जैसे कि सिम्बायोसिस हो गया या बाकी के जो लॉ इंस्टीट्यूट्स हैं जिन यूनिवर्सिटीज़ के अंदर लॉ की पढ़ाई करवाई जाती है तो उनके अपने प्राइवेट entrance exams होते हैं, वो आपको क्लियर करने पड़ते हैं। तो अगर प्राइवेट में जाना है तो उनके अलग से टेस्ट होते हैं, अगर नेशनल या सरकारी इंस्टीट्यूशंस में जाना है तो उसके टेस्ट अलग होते हैं। अब बात करते हैं मेन चीज़ के बारे में कि एलएलबी के अंदर जो आपको ये तीन साल का कोर्स और छः सेमेस्टर्स हैं, उनके अंदर आपको syllabus में क्या क्या होगा। तो एक पूरी लिस्ट मैंने तैयार कर ली है, मैं एक एक करके आपको पढ़ के सुनाता हूँ। तो यहाँ पर सेम वन जो होता है, ईयर वन सेम वन, इसके अंदर आपको सबसे पहले labour law, family law, crime इसके बारे में पढ़ाया जाता है। इसमें ऑप्शनल पेपर के तौर पर contract, trust, women and laws, criminology, international economics law, इन सभी के बारे में पढ़ाया जाएगा। ये ऑप्शनल पेपर्स होते हैं। इसके बाद बारी आती है सेम टू की। तो ईयर वन सेम टू के अंदर जो है वो family law part two, law of consumer protections, constitutional laws और प्रोफेशनल एथिक्स, इनके बारे में पढ़ाया जाता है। फिर ईयर टू सेम थ्री, इसके अंदर आपको पढ़ाया जाएगा law of evidence, attribution, consultation and alternative, human rights and international law और एनवायरमेंट लॉ, इन सभी के बारे में पढ़ाया जाएगा। फिर आता है सेम फोर। तो सेम फोर के अंदर जो है वो property law, transfer of property act, jurisprudence law के बारे में पढ़ाया जाएगा। प्रैक्टिकल ट्रेनिंग आपको दी जाएगी लीगल एड की। ऑप्शनल पेपर्स में इसमें आएंगे comparative laws, laws of insurance, conflict of law, intellectual property law और लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। फिर आता है ईयर थ्री सेम फाइव, जिसके अंदर आपको पढ़ाया जाएगा civil procedure code, interpretation of statutes, legal writing, land laws with local laws और एडमिनिस्ट्रेटिव लॉज। और आखिर में आता है आपका सेम सिक्स, जिसके अंदर आपको पढ़ाया जाएगा code of criminal procedure, company law, practical training of moot court, practical drafting part two और इसके अंदर ऑप्शनल पेपर्स रहेंगे investment and securities law, law of taxation, corporate law और बैंकिंग लॉज। तो ये सब कुछ जो है वो आपको इस पूरे तीन साल के कोर्स के दौरान छः सेमेस्टर्स में पढ़ाया जाएगा। अब हम बात करते हैं कि आपको जॉब कहाँ कहाँ पर मिल सकते हैं। तो सबसे पहली बात, कोर्ट एंड जुडिशियरी में आपको जॉब्स तो मिल ही सकते हैं, आप एज अ जज के तौर पर भी जा सकते हैं या प्रैक्टिशनर भी बन सकते हैं, लॉ प्रैक्टिशनर। इसके अलावा आपको लॉ फर्म्स में लिया जा सकता है, बड़े-बड़े एम एन सीज में लिया जा सकता है। आप कॉलेज एंड यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो है वो एज अ लेक्चरर के तौर पर भी जा सकते हैं या स्कूल्स के अंदर अगर जाना है तो एज अ टीचर के तौर पर भी जा सकते हैं। इसी के साथ साथ बड़े-बड़े बैंक्स के अंदर भी आपको हायर किया जा सकता है। अब आपके Positions क्या होंगे, कौन से Positions के लिए आप काम कर सकते हैं। इसके अंदर पहला आता है अटर्नी जनरल, इसके बाद डिस्ट्रिक्ट एंड सेशंस जज, इसी के साथ साथ मुंसिफ्स यानी कि सब मैजिस्ट्रेट्स, एडवोकेट के तौर पर काम कर सकते हैं, नोटरी के तौर पर काम कर सकते हैं, public prosecutor, solicitor, legal adviser, trustee, law reporter या मजिस्ट्रेट के तौर पर भी आप काम कर सकते हैं। अब देखिए, अगर आप लॉ करना चाहते हैं, कर कोई भी सकता है, लेकिन कुछ चीज़ें अगर आपके अंदर इनहेरिटेड हैं, कुछ स्किल्स आपके अंदर हैं, तो आपको लॉ करना भी आसान हो जाएगा। सबसे अव्वल बात, आपके अगर कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी अच्छे हैं, इंट्रापर्सनल स्किल्स अच्छे हैं, प्रेजेंटेशन स्किल्स अच्छे हैं, इसी के साथ साथ आप एक्सट्रोवर्ट हैं, तब आपको जो है वो लॉ करने में ज़्यादा आसानी होगी, क्योंकि इसी तरीके के स्किल्स जो हैं वो आपको लॉ में चाहिए होंगे। साथ ही साथ आपको बोल्ड भी बनना पड़ेगा, मेंटली स्ट्रांग होना होगा। तो ये स्किल्स अगर आपके अंदर हैं तो आपको लॉ करना और भी ज़्यादा आसान हो सकता है। तो दोस्तों ये पूरा लेखा जोखा है कि एलएलबी या BA with LLB honours करने के बाद जो है वो आप कहाँ पर जा सकते हैं, कोर्स में क्या-क्या पढ़ाया जाएगा। यदि आप इसके बाद और ज़्यादा Higher Studies भी करना चाहते हैं तब आप एलएलएम भी कर सकते हैं, एलएलएम या, अ, पीएचडी भी कर सकते हैं लॉ के अंदर। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। कुछ सवाल है आपके तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर पूछ सकते हैं।